टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर यूवराज सिंग के पिता योगराज सिंग एक बार फिर विवादों में है। इस बार योगराज ने भारत के पूर्व कप्तान कपिल देव और MS धोनी पर बयान दिया है। भारत के लिए साथ मैच खेल चुके योगराज ने कहा। वे धोनी को जिन्दगी में कभी माफ नहीं करेंगे। योगराज का कमेंट सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है। भारत को पहला वर्ल्ड कप जीताने वाले कपिल देव के बारे में योगराज सिंग ने कहा। उन्होंने 1981 में मुझे टीम से निकाला। उनको मैंने कहा था वो हाल करके छोड़ूँगा दुनिया थुकेगी तुछ पर। योगराज ने जी स्वीच के यूट्यूब चैनल से बातचीत करते हुए कहा। मैं MS धोनी को माफ नहीं करूँगा। उन्हें आइने में अपना चेहरा देखना चाहिए। वे बहुत बड़े क्रिकेटर हैं। लेकिन उन्होंने मेरे बेटे के खिलाब चुक किया है। वह सब कुछ अब सामने आ रहा है। उन्हें जीवन में कभी माफ नहीं किया जा सकता। मैंने जीवन में कभी दो चीजें नहीं की हैं। पहला जिसने मेरे लिए गलत किया है। मैंने उसे कभी माफ नहीं किया है, और दूसरा, मैंने अपने जीवन में कभी भी उन्हें गले नहीं लगाया है, चाहे वो मेरे परिवार के सदस्य हो या मेरे बच्चे. कपिल देव के साथ उनके रिष्टे तब से तनावपुर्ण है, जब उन्हें 1981 में भारतिये टीम से बाहर कर दिया गया था. योगराज का मानना है कि कपिल ने उन्हें अपने प्रति द्वंद्वी के रूप में देखते हुए टीम से बाहर कर दिया. योगराज सिंग ने कहा, मैं जिन्दगी में लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि योगराज चीज किया है, जिसको तुमने नीचे गिराया है. आज सारी दुनिया मेरे पैरों के नीचे है, सलाम करती है और वो लोग जिन्होंने बहुत बुरा किया था. किसी को कैंसर है, किसी का घर तूट गया, और किसी के घर में बेटा ही नहीं है. आप समझ रहे हो, मैं किसकी बात कर रहा हूँ? वो है आपके ग्रेटेस्ट कैप्टन ओना फोल टाइम, मिस्टर कपिल देव. उसको मैंने कहा था कि वो हाल करके छोड़ूँगा, दुनिया थूकेगी तुछ पर. आज योवराज सिंग के पास तेरह ट्रॉफी है, और तेरह पास एक ही है वर्ल्ड कप. पहले भी कई बार धुनी पर बोल चुके है योगराज, ऐसा पहली बार नहीं है, जब योगराज ने धुनी पर निशाना साधा है. इस साल की शुरुवात में 66 वर्षिये पूर्व क्रिकेटर ने दावा किया था, योगराज ने कहा था, CS के IPL 2024 हार गई. वे क्यों हार गए? जो बोगे, वैसा ही काटोगे. योगराज सिंह ICC के एमबेस्टर है, उन्हें सलाम घमंडी धुनी, वह कहा है? उसने योगराज से हाथ तक नहीं मिलाया, और यही कारण है कि CS के इस साल विफल रही. दोस्तों, आप क्या सोचते हो योगराज सिंह के बारे में? योगराज सिंह क्या मानसिक रूप से बीमार है या उनके अंदर जलन की भावना है?